तो क्या हाल है मेरे भाइयों के, सब बढ़िया है ना? फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का बजट है और बेस्ट कैमरा फ़ोन परचेज करना है। कंफ्यूज हो because recently OnePlus twelve R launch हुआ है, iQOO Neo nine Pro launch हुआ है, Nothing Phone 2 छः महीने पहले लॉन्च हुआ था, बट नथिंग ब्रांड ने स्मार्टफोन का प्राइस ड्रॉप करके थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ कर दिया है। इसके बाद कन्फ्यूजन और भी ज़्यादा बढ़ गई है। वेल, भाई हूँ ना, सारी कन्फ्यूजन इस एक वीडियो में मैं आपकी क्लियर कर दूंगा। फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का बजट है वो बात ठीक है, लेकिन कैमरा आप किस तरह से यूज़ करते हो डेली बेसिस पे उसके अकॉर्डिंग फ़ोन चूज़ करोगे तो एक अच्छा कैमरा फ़ोन परचेज कर पाओगे। मैं आपको बता दूं, रिसेंटली मैंने सैमसंग एस ट्वेंटी थ्री प्लस के बाद गूगल पिक्सल सेवन प्रो यूज़ करना स्टार्ट करा है। अब इसमें ऑब्वियसली प्रोसेसर iQOO, OnePlus और नथिंग जितना पावरफुल तो नहीं है, लेकिन जो कैमरा साइंस, जो कलर साइंस मैं प्रेफर करता हूँ उसके अकॉर्डिंग मेरे को इसकी इमेज क्वालिटी अच्छी लगती है। I know summers में ये फ़ोन थोड़ा हीट भी होगा। अब आप में से काफ़ी सारे भाई मुझे कमेंट करके पूछते हैं हमें वीडियोस रिकॉर्ड करनी है, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का बजट है, बेस्ट कैमरा फ़ोन रिकमेंड करो। तो तीनों ही phones iQOO Neo nine Pro, Nothing Phone two and OnePlus twelve R मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आप अक्टूबर तक फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज का वेट कर लोगे तो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में आईफोन थर्टीन मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए बेस्ट फ़ोन रहेगा, बिकॉज जितनी अच्छी वीडियो क्वालिटी आईफोन थर्टीन रिकॉर्ड करता है और जो वीडियो स्टेबलाइजेशन है आईफोन थर्टीन की, उसके आसपास भी ये तीनों फ़ोन्स स्टैंड नहीं करते। इवन वीडियोस में नॉइस भी कम होती है, ऑटो फोकस भी बेटर वर्क करता है एंड आईफोन थर्टीन का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस इन तीनों फ़ोन से बेटर है। तो हमेशा मेरी ही तरह अपनी प्रायोरिटीज़ के अकॉर्डिंग फ़ोन को परचेस किया करो। ये वीडियो किसी भी ब्रांड की तरफ से स्पॉन्सर नहीं है। कंटेंट पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप भाई को सपोर्ट कर सकते हो एंड वीडियो पे एक लाइक करना तो बनता है, इतनी मेहनत जो करी है।
गाइस ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है डे लाइट कंडीशंस में और मैं टेन एटी थर्टी एफ पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब क्या करूँ, तीनों फ़ोन्स में फोर के वीडियोस रिकॉर्ड करने का ऑप्शन ही नहीं है, जबकि प्राइस तीनों का थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा है। मेरे फेस पे सनलाइट भी आ रही है, सो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कौन से फ़ोन का कैमरा एक्सपोजर कितने अच्छे से एडजस्ट कर पा रहा है। बाकी जब मैं लैपटॉप में कॉपी करूँगा फाइल्स तो आपको एक ओपिनियन दे दूंगा अपना। एंड बैकग्राउंड में हाईलाइट्स देख सकते हो कौन से फ़ोन का कैमरा कितने अच्छे से मेंटेन कर रहा है।
वेल Nothing Phone 2 सबसे अच्छे से एक्सपोजर एडजस्ट कर रहा है, जिसकी वजह से स्किन टोन्स भी सबसे ज़्यादा नेचुरल देखने को मिली है। इवन बैकग्राउंड में हाईलाइट्स भी बहुत अच्छे से मेंटेन करी है Nothing Phone 2 ने। OnePlus में बैकग्राउंड में हाईलाइट्स ब्लोन आउट हो गई हैं। इवन iQOO की वीडियो में भी थोड़ी सी हाईलाइट्स ब्लोन आउट हो गई है बैकग्राउंड में। OnePlus एंड iQOO की वीडियो में मेरा फेस आप देखो थोड़ा सा ओवर एक्सपोज भी हो रहा है एंड स्किन टोन्स भी नेचुरल नहीं है। अब फ्रंट कैमरा की वीडियो स्टेबलाइजेशन चेक करने के लिए इस टाइम पे मैं भाग रहा हूँ। OnePlus and Nothing Phone 2 की वीडियो काफ़ी स्टेबल है। iQOO Neo 9 Pro में तो बैकग्राउंड में दुनिया हिल गई है।
वेल, इस टाइम पे मेरे फेस पे डायरेक्ट सनलाइट तो नहीं आ रही थी, लेकिन आप बैकग्राउंड में अगर नोटिस करोगे OnePlus and Nothing Phone 2 ने हाईलाइट्स बहुत अच्छे से मेंटेन करी है बैकग्राउंड में। iQOO Neo 9 Pro में ये वाला एरिया थोड़ा सा ओवर एक्सपोज हो रहा है। इमेज को जूम करने के बाद iQOO and Nothing Phone 2 की इमेज काफ़ी शार्प है। OnePlus में डिटेल्स थोड़ी सी मैंने बेटर एक्सपेक्ट करी थी, थोड़ी सी डिटेल्स मिसिंग है। लेकिन iQOO Neo 9 Pro में स्किन टोन्स नेचुरल नहीं है, थोड़ी सी इमेज ब्यूटीफाइड है। सबसे ज़्यादा natural skin tones Nothing Phone 2 की इमेज में देखने को मिली है। अब इस टाइम पे मेरे फेस पे डायरेक्ट सनलाइट आ रही है। iQOO Neo 9 Pro में मेरा फोरहेड थोड़ा सा ओवर एक्सपोज हो रहा है। OnePlus and Nothing Phone 2 ने एक्सपोजर बहुत अच्छे से एडजस्ट करा है, लेकिन OnePlus की इमेज में स्किन टोन्स थोड़ी ज़्यादा ही ब्यूटीफाइड है। Nothing Phone 2 में मेरी जैकेट का कलर, टी शर्ट का कलर, इवन स्किन टोन्स सबसे ज़्यादा नेचुरल और एक्यूरेट देखने को मिली है। वेल सेम इमेज मैंने पोर्ट्रेट मोड अनेबल करने के बाद कैप्चर करी एंड रिजल्ट्स अगेन काफ़ी सिमिलर है। OnePlus में स्किन टोन्स काफ़ी ब्यूटीफाइड है, iQOO में मेरा फेस थोड़ा सा ओवर एक्सपोज्ड आया है। Nothing Phone 2 ने एक बैलेंस्ड इमेज कैप्चर करी है जहाँ पे एक्सपोजर वेल मेंटेन्ड है, स्किन टोन्स नेचुरल हैं, एजेस तीनों ही फ़ोन्स ने प्रॉपरली डिटेक्ट करी है। स्टिल Nothing Phone 2 का फ्रंट कैमरा सबसे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। OnePlus 12R में स्किन टोन्स नेचुरल होनी चाहिए, डिटेल्स भी बेटर होनी चाहिए। iQOO Neo 9 Pro में वीडियोस स्टेबल रिकॉर्ड नहीं कर सकते आप फ्रंट कैमरा से, इवन एक्सपोजर एडजस्ट करने में स्ट्रगल करता है, कभी फेस ओवर एक्सपोज हो रहा है, कभी बैकग्राउंड ओवर एक्सपोज हो रहा है, स्किन टोन्स भी थोड़ी ब्यूटीफाइड है। गाइस ये video around 3 PM harsh sunlight में रिकॉर्ड हो रही है 4K 30 FPS पे। OnePlus 12R and iQOO Neo 9 Pro seriously काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं एक्सपोजर एडजस्ट करने में। मेरा फेस, मेरी टी शर्ट ओवर एक्सपोज हो रही है, इवन स्किन टोन्स भी बड़ी वियर्ड है, काफ़ी ज़्यादा येलोइश टिंट नोटिस कर रहा हूँ मैं अपने फेस पे iQOO and OnePlus की वीडियो में। Nothing Phone 2 में भी थोड़ी सी वार्म टोन है, लेकिन इतने अच्छे से एक्सपोजर एडजस्ट करा है Nothing Phone 2 ने, मतलब मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। Even skin tones warm tone होने के बाद भी काफ़ी नेचुरल देखने को मिली है। अब सब लोग तो हार्श सनलाइट में वीडियोस रिकॉर्ड नहीं करते हैं ना, तो इवनिंग में अराउंड 5 PM ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। अब तीनों ही वीडियोस में मेरा फेस ओवर एक्सपोज नहीं हो रहा, लेकिन again OnePlus 12R and iQOO Neo 9 Pro में स्किन टोन्स नेचुरल नहीं है, काफ़ी ज़्यादा येलोइश टिंट अभी भी है मेरे फेस पे। डायनामिक रेंज तीनों ही वीडियोस में डिसेंट देखने को मिली है, बस फ़र्क इतना है iQOO Neo 9 Pro में कलर्स थोड़े से ओवर सैचुरेटेड है। मैं इस टाइम पे भाग रहा हूँ, तीनों ही वीडियोस में जिटरीनेस है, but iQOO Neo 9 Pro में जिटरीनेस थोड़ी ज़्यादा है। क्लियरली बोल रहा हूँ, वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए आईफोन 13 एक फार बेटर ऑप्शन है। वीडियो स्टेबलाइजेशन तो इन तीनों ही फ़ोन से बहुत ज़्यादा बेटर है आईफोन की। इन तीनों ही फ़ोन्स के प्राइमरी सेंसर से आप काफ़ी शार्प मैक्रो शॉट्स कैप्चर कर सकते हो। फर्स्ट सैम्पल शॉट में एज सच कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, बट इस सैम्पल शॉट में OnePlus and Nothing ने कलर्स काफ़ी नेचुरल मेंटेन करे हैं। iQOO Neo 9 Pro में ये जो रेड फ्लावर है इस पर थोड़ा सा पिंक शेड में नोटिस कर रहा हूँ। बैकग्राउंड में हाईलाइट्स तीनों पिक्चर्स में वेल मेंटेन्ड है।
इवन इस सैंपल शॉट में भी iQOO Neo 9 Pro ने फ्लावर का पिंक कलर एंड बैकग्राउंड में स्काई के ब्लू कलर को थोड़ा ज़्यादा बूस्ट कर दिया है। OnePlus and Nothing में अगेन कलर्स काफ़ी नेचुरल हैं। इमेज को जूम करूं, तीनों ही पिक्चर्स काफ़ी शार्प हैं, डिटेल्स काफ़ी सिमिलर देखने को मिली है। अब मैं आपको कुछ सैंपल शॉट्स दिखाता हूं जिसमें dynamic range and colour contrast का डिफरेंस मैं आपको बताऊंगा। तो फर्स्ट सैंपल शॉट में OnePlus 12R में कलर्स थोड़े से म्यूटेड है। iQOO Neo 9 Pro में मैंने विविड मोड अनेबल करके ये इमेज कैप्चर करी, कलर्स थोड़े से ओवर सैचुरेटेड है, बट कुछ लोगों को ये कलर्स आई प्लीजिंग लगेंगे, पर्सनल प्रेफरेंस वाली बात है। लेकिन iQOO में जब नेचुरल मोड पे इमेज कैप्चर करो तो सेम OnePlus की तरह कलर्स थोड़े से म्यूटेड देखने को मिलते हैं। Nothing Phone 2 में कलर्स काफ़ी नेचुरल देखने को मिले हैं। OnePlus 12R में मेरा फेस देखो थोड़ा सा ओवर एक्सपोज भी हो रहा है। अब जैसे ही सेम इमेज मैंने तीनों फ़ोन्स के अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस से कैप्चर करी, तीनों ही पिक्चर्स में एज सच कलर शिफ्ट तो मैंने नोटिस नहीं करा, बट अब OnePlus 12R के साथ साथ iQOO Neo 9 Pro में भी मेरा फेस ओवर एक्सपोज हो रहा है। अब Nothing Phone 2 में I know 50 megapixel का सेंसर है, बट इमेज को जूम करूँ थोड़ी सी डिटेल्स बेटर है compare to OnePlus and iQOO। Still image quality इतनी अच्छी नहीं है Nothing Phone 2 की जितनी मैंने एक्सपेक्ट करी थी। तो ये अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस बस नाम का ही है 50 मेगापिक्सल का, इमेज क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। अब इस सैंपल शॉट में डायनामिक रेंज में डिफरेंस आप नोटिस करोगे। OnePlus 12R की इमेज में सबसे अच्छी डायनामिक रेंज देखने को मिली है। डार्क एरियाज बेटर एक्सपोज्ड हैं compare to Nothing and iQOO। और इस वाले सैंपल शॉट में OnePlus 12R and Nothing Phone 2 ने डिसेंट डायनामिक रेंज कैप्चर करी है। iQOO Neo 9 Pro में क्रश शेडोज थोड़ी सी ज़्यादा है compare to both the other phones. अगर इन सैंपल शॉट्स को साइड बाय साइड कंपेयर ना करें तो तीनों ही फ़ोन के cameras decent dynamic range capture कर लेते हैं। लेकिन इस सैंपल शॉट में बैकग्राउंड में डायरेक्ट सनलाइट आ रही है बिल्डिंग पे और फोरग्राउंड में आप स्किन टोन्स नोटिस करना। Clearly iQOO Neo 9 Pro and Nothing Phone 2 में स्किन टोन्स वेल मेंटेन्ड है। इवन बैकग्राउंड में बिल्डिंग का कलर भी बेटर मेंटेन्ड है compare to OnePlus 12R। Guys, portrait shots को ध्यान से नोटिस करना, डिफरेंस काफ़ी क्लियर है और आपको समझ भी आ जाएगा। H D R processing portrait mode में Nothing Phone 2 and iQOO Neo 9 Pro की मुझे बेटर लगी है। सिंपल सा रीज़न है, OnePlus 12R में बैकग्राउंड में हाईलाइट्स ब्लोन आउट हो गई हैं, Nothing and iQOO ने बहुत अच्छी इमेज कैप्चर करी है। ये इमेज मैंने सनसेट के टाइम पे कैप्चर करी है एंड बैकग्राउंड में हाईलाइट्स पूरी तरह से ब्लोन आउट हो गई है OnePlus 12R में। कहानी सिर्फ यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। अगर मैं इमेज को जूम करूँ, Nothing Phone 2 की इमेज में सबसे बेटर डिटेल्स देखने को मिली है। उसके बाद iQOO Neo 9 Pro की इमेज में भी डिटेल्स सफिशिएंट है। OnePlus 12R में डिटेल्स मिसिंग है और बैकग्राउंड में तो हाईलाइट्स ब्लोन आउट हो ही रही हैं। अब एक बार मेरे फेवरेट सनलाइट वाले पोर्ट्रेट शॉट्स पे भी नज़र डालते हैं। यहाँ पे iQOO Neo 9 Pro सबसे ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है एक्सपोजर एडजस्ट करने में।
मेरा फेस ओवर एक्सपोज हो रहा है, ओवरऑल इमेज में हाईलाइट्स भी थोड़ी सी ओवर एक्सपोज हो रही है। इवन OnePlus 12R की इमेज भी थोड़ी सी ओवर एक्सपोज्ड आई है। Nothing Phone 2 में एक्सपोजर ऑन पॉइंट देखने को मिला है, जिसकी वजह से स्किन टोन्स भी सबसे ज़्यादा नेचुरल देखने को मिली है। इवन इस सैम्पल शॉट में भी iQOO Neo 9 Pro में ह्यूमन सब्जेक्ट ओवर एक्सपोज हो रहा है, टेक्सचर थोड़ा सा ब्लोन आउट हो गया है। OnePlus 12R में ह्यूमन सब्जेक्ट थोड़ा सा ओवर एक्सपोज हो रहा है, बट अगेन टेक्सचर्स ये मेंटेन नहीं कर पाया ठीक से। Nothing Phone 2 में थोड़ी सी सनकिस्ड इमेज आई है, थोड़ी वार्म टोन है जिस तरह से हम आईफोन्स में देखते हैं, बट एक्सपोजर ऑन पॉइंट देखने को मिला है, जिसकी वजह से मेरी जैकेट का टेक्सचर भी Nothing Phone 2 में सबसे बेटर मेंटेन्ड है। अब इन तीनों ही फ़ोन्स में टेलीफोटो लेंस तो नहीं है, still Nothing Phone 2 and iQOO Neo 9 Pro से आप 2x पे काफ़ी इंप्रेसिव पोर्ट्रेट शॉट्स कैप्चर कर सकते हो। ह्यूमन सब्जेक्ट देखने में ज़्यादा ब्रॉड लगता है, बट डायरेक्ट सनलाइट आ रही थी तो iQOO Neo 9 Pro में स्किन टोन्स नेचुरल नहीं है, थोड़ी सी ओवर वाइटनिंग है, आर्टिफिशियल ब्राइटनिंग ऐड कर रही है मेरे फेस पे। अब इस टाइम पे डायरेक्ट सनलाइट नहीं आ रही थी तो सेम Nothing Phone 2 की ही तरह iQOO में भी स्किन टोन्स नेचुरल देखने को मिली है एंड ओवरऑल इमेज देखने में काफ़ी इंप्रेसिव लगती है जब 2x पे कैप्चर करते हैं तो। अब लो लाइट में 4K 30 FPS पे ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। सबसे ज़्यादा better exposed video OnePlus 12R की है, लेकिन इस वजह से नॉइज़ भी थोड़ी ऐड हो गई है OnePlus की वीडियो में। वैसे तीनों ही वीडियोस में नॉइज़ तो है, लेकिन स्किन टोन्स अगर आप देखोगे तो iQOO Neo 9 Pro में थोड़ी सी ब्यूटिफिकेशन अभी भी वर्क कर रही है, थोड़ी सी स्किन स्मूथनिंग नोटिस कर रहा हूँ, स्किन टोन्स थोड़ी वियर्ड लग रही हैं। OnePlus एंड Nothing में भी स्किन टोन्स का डिफरेंस है, बट दोनों ही में मेरा फेस ठीक लग रहा है, एक्सेप्टेबल है। और लाइट्स तीनों ही वीडियोस में थोड़ी सी ओवर एक्सपोज हो रही है। अगेन मैं वही बोलूँगा, आईफोन 13 काफ़ी बेटर ऑप्शन है, चाहे लो लाइट हो डे लाइट हो वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए। अब करते हैं लो लाइट में इमेज क्वालिटी की बात। तो तीनों कैमरास में नाइट मोड अनेबल करने के बाद ही कैमरा सैंपल्स कैप्चर करें। क्लियरली iQOO Neo 9 Pro में फोरग्राउंड बेटर एक्सपोज्ड है, उसके बाद Nothing Phone 2 में भी फोरग्राउंड ठीक है, iQOO जितना एक्सपोज तो नहीं है बट ठीक है। OnePlus 12R में फोरग्राउंड थोड़ा सा अंडर एक्सपोज्ड आया है। वेल इस सैम्पल शॉट में आप कलर्स में डिफरेंस नोटिस करोगे, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। iQOO Neo 9 Pro low light में थोड़ी सी वार्म टोन ज़्यादा कैप्चर करता है, थोड़ा सा येलोइश टिंट है, बट ये इतना बुरा नहीं लग रहा as such. Still Nothing Phone 2 के कलर्स मुझे सबसे ज़्यादा नेचुरल लगे हैं। तीनों ही पिक्चर्स में lights as such over expose नहीं हो रही, काफ़ी अच्छे से कंट्रोल करा है, बट OnePlus 12R की इमेज स्लाइटली अंडर एक्सपोज्ड आई है। जूम करने के बाद आप स्काई में नोटिस करना, तीनों ही पिक्चर्स में एज सच नॉइस नहीं है, तो नॉइस रिडक्शन तीनों ही फोन्स में काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। गाइस बैकग्राउंड में लाइट्स की तरफ नोटिस करना, तीनों पिक्चर्स में lights as such over expose तो नहीं हो रही, बट iQOO Neo 9 Pro में लाइट्स का कलर सबसे ज़्यादा बेटर मेंटेन्ड है।
इवन अगर मैं इमेज को जूम करूं तो मेरे फेस की तरफ आप देख सकते हो Nothing Phone 2 में एंड iQOO Neo 9 Pro में डिटेल्स सफिशिएंट है। फ़र्क ये है iQOO Neo 9 Pro में थोड़ी सी ओवर शार्पनिंग नोटिस करी है मैंने और OnePlus 12R में डिटेल्स मिसिंग है, थोड़ी सी और बेटर डिटेल्स मैंने एक्सपेक्ट करी थी। इवन इस सैम्पल शॉट में भी आप OnePlus 12R को लो लाइट में स्ट्रगल करते हुए नोटिस कर सकते हो। इमेज काफ़ी हेजी आई है, टेक्सचर और बेटर मेंटेन्ड होना चाहिए था। Nothing Phone 2 and iQOO Neo 9 Pro low light में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, सफिशिएंट डिटेल्स भी देखने को मिली है, बट ओवरऑल कलर कॉन्ट्रास्ट मुझे इस सैम्पल शॉट में iQOO Neo 9 Pro की इमेज का सबसे ज़्यादा बेटर लगा है। तो लो लाइट में iQOO काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अब इन सभी कैमरा सैम्पल्स और वीडियो सैम्पल्स को एनालाइज करने के बाद चाहे फ्रंट कैमरा हो या रियर कैमरा हो, क्लियर विनर इस वीडियो का Nothing Phone 2 है। अब आप चाहे इस बात को एक्सेप्ट करो या ना करो, बट मैंने अपना बिल्कुल ऑनेस्ट और अनबायस्ड कंटेंट आपके साथ शेयर किया है। एंड ये वीडियो नथिंग की तरफ से स्पॉन्सर्ड नहीं है, बिकॉज मैं क्लियरली कह रहा हूँ कि Nothing Phone 2 same OnePlus 12R and iQOO Neo 9 Pro की ही तरह आईफोन 13 जितनी अच्छी वीडियोस रिकॉर्ड नहीं कर सकता है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में।